मैम, धान खरीद में मिलर्स एग्रीमेंट नहीं करा रहे हैं, प्रक्रिया में शामिल नहीं हो रहे हैं, क्या है और इसका क्या समाधान किया जा रहा है?
मिलरों की विभिन्न मांगे हैं शासन से। उनका ये कहना है कि जो हलिंग चार्जेस हैं और जो आढ़त का है या जो आ, सबसे इम्पोर्टेंट जो रिकवरी का परसेंटेज है जो शासन तय करती है, जो अभी की सड़सठ परसेंट रिकवरी है प्रति क्विंटल, हमको प्रति क्विंटल धान पे सड़सठ परसेंट उसका चावल बना के जमा करना होता है केंद्रीय पूल भंडारण डिपो में। तो इस वजह से उनका कहना है कि जो ज़िले में उत्पादन है धान का, उसमें वो रिकवरी का प्रतिशत और वो भी एफ सी आई के विभिन्न मानकों पर, टू टन डैमेज और जो अन्य तरह के मानक हैं, उस पर वो रिकवरी देने में उनको बहुत कठिनाई आती है। तो इसलिए जो टेस्ट हलिंग कराई जाए यहाँ पे जनपद में, और जनपद में जो उत्पादकता है वास्तव में उसके आधार पर उसका रिकवरी प्रतिशत तय किया जाए। और जो हलिंग चार्जेस उनके दस प्रतिशत हैं, तो ये इन लोगों की मांग है कि उसको बहुत पुराना रेट है और इसको बढ़ाया जाना चाहिए। तो ऐसी मांग मांगे इनकी शासन से है। इस संबंध में इन्होंने ज्ञापन दिया है जिलाधिकारी महोदय को और कॉपी हम लोगों को कराई थी। तो वो सब शासन लेवल पे भी इनकी वार्ता चल रही है और ज़िले में भी प्रशासन लेवल पर इनकी वार्ता चल रही है डी एम साहब से और ए डी एम साहब से। अब तक इनसे इनकी तीन से चार बैठकें हो गई हैं और इनको आश्वासन भी दिया जा रहा है कि भाई आपकी जो भी डिमांड्स हैं वो शासन तक पहुंच रही है और शासन शासन उसको सकारात्मक तौर पे कंसीडर भी कर रहा है, लेकिन अभी तक उसका जो भी वो है, लेकिन मिलर जो है अभी विभाग से सहयोग करने के लिए तैयार नहीं है।
हल अभी तक नहीं निकल पाया है। परिचय दे दें अपना।
मैं Raghavendra Pratap Singh, rice miller the rice U P rice miller association का प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ, सुल्तानपुर जनपद का अध्यक्ष हूँ।
क्या मांग है? आप लोग एग्रीमेंट प्रक्रिया में शामिल नहीं हो रहे हैं, धान खरीद इससे प्रभावित हो रही है, क्या है पूरा प्रकरण बताएं।
रिकवरी रिकवरी हम लोगों को नहीं मिल रही है, जिसमें सरकार ज़बरदस्ती कर रही है। हम लोगों को नुकसान उठाना पड़ रहा है बार बार, इसलिए हम लोग इस प्रक्रिया में शामिल नहीं हों।
कैसी रिकवरी, क्या है प्रतिशत?
सड़सठ परसेंट रिकवरी लेती है सरकार, वो आती नहीं किसी भी कीमत पे। हम लोग कहते हैं प्रैक्टिकल करवा लीजिए, जो आए वो आप लीजिए, हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसमें सरकार तैयार नहीं हो रही है।
हम्म
तो
तो क्या कोई नुकसान होता है इससे आप लोगों को?
अरे नुकसान की बात कर रहे हैं कि हम लोग घर से पूरा दे रहे हैं, राइस मिलें ख़त्म हो गई हैं। आज की तारीख में राइस मिल नाम की चीज़ ही नहीं रह गई है।
संघ का क्या निर्णय है,
संघ तो हड़ताल पे है और हम लोग भी हड़ताल पे हैं।
कब तक चलेगी ये?
अब ये जब तक सरकार न मानेगी।
तब तक आपका बहिष्कार जारी रहेगा।
जी जी जी।